यूं तो हमारे देश में अजब गजब के किस्सों का भंडार है और ऐसे में कई गजब के किस्से देखने को मिलते हैं जो इंसानी दिमाग से परे हैं। और आज गजब की बात में ऐसी ही एक अजीबोगरीब घटना हम आपको आगे वीडियो में बताएंगे, जिसे देखकर आप भी कहेंगे कि ये तो सच में गजब की बात है। नमस्कार, मैं हूं शेख जूही और आप देख रहे हैं हमारा स्पेशल सेगमेंट गजब की बात। Assam में एक छोटा सा गांव है जिसका नाम है jatinga, जहां अगस्त से सितंबर के बीच एक घटना घटती है। यहाँ इस समय के दौरान देश भर से सैकड़ों पक्षी आते हैं और एक साथ aatamhatya कर लेते हैं। इसी वजह से इस गांव को पूरी दुनिया में जाना जाता है। दुनिया भर के वैज्ञानिक इस बात पर रिसर्च कर रहे हैं कि आखिरकार इस गांव में ऐसा क्या है कि सभी पक्षी आकर यहीं प्राण त्याग देते हैं, लेकिन अब तक जवाब नहीं मिल सका है। वैसे तो Assam के उत्तरी कच्चर हिल्स जिले में सैकड़ों गांव हैं, लेकिन पहाड़ियों और पठारों से घिरे jatinga इस गांव से अलग है। इस गांव में रहने वाली 1200 जातियां जो आदिवासी हैं, वह आज भी गुमनामी में जीती हैं। इनका गुजारा जंगल, मुर्गी और पशुपालन से होता है। हालांकि अगस्त और सितंबर के महीने में यहाँ सब कुछ बदल जाता है। दुनिया भर से लोग यहाँ पक्षियों के रहस्यमय sucide को देखने आते हैं और कई रिसर्चर्स अभी यहाँ शोध करने के लिए आते हैं। हिंदू धर्म में अमावस की रात का एक अलग महत्व माना जाता है। कहते हैं इस दिन बुरी शक्तियां अपने चरम पर होती हैं। jatinga गांव में भी ज्यादातर पक्षी सैकड़ों की संख्या में अमावस की रात ही इकट्ठा होते हैं और यहाँ aatamhatya कर लेते हैं। कहते हैं यहाँ पक्षियों की मौत दो तरह से होती है। एक तो पक्षी खुद ही आसमान से गिरकर अपनी जान दे देते हैं, दूसरा यहाँ की रहने वाले आदिवासी गांव में लकड़ी के खंभों पर लालटेन बांधकर टांग देते हैं और लालटेन की रोशनी की तरफ एक एक कई पक्षी कटी पतंग की तरह खींचे चले आते हैं और टकराकर अपने प्राण त्याग देते हैं। सबसे हैरान कर देने वाली बात यह है कि सामूहिक रूप से पक्षियों के aatamhatya की बात सिर्फ इसी गांव में होती है। यहाँ से महज दो किलोमीटर दूर एक दूसरा गांव है, वहां पक्षी ऐसा कुछ नहीं करते। इस गांव में भी दिन में सभी पक्षी सामान्य रूप से सक्रिय रहते हैं, लेकिन रात होते ही उनके अंदर अजीब सी खलबली मच जाती है और वहां जान देने के लिए आसमान में चक्कर काटने लगते हैं। ऐसी ही गजब की बातें जानने के लिए बने रहें हमारे साथ। मैं हूं शेख जूही, आप देख रहे हैं हमारा स्पेशल सेगमेंट गजब की बात। शुक्रिया।